हेलो दोस्तों, Technical masti चैनल पर आप सभी का स्वागत है, जहां मैं करता हूं मोबाइल फोन्स की unboxing प्लस Comparison, जिससे आपको एक नया स्मार्टफोन परचेज करने में कोई दिक्कत ना आए। दोस्तों अगर आप vivo फैंस हैं तो आज मैं लेके आया हूं vivo के पूरे तीन स्मार्टफोन, जिसमें पहला स्मार्टफोन हमारे पास है vivo की ओर से Vivo Y12s, दूसरा Vivo Y20A 2021, जी हाँ Vivo Y20A का अपग्रेड वर्जन है 2021, और तीसरा स्मार्टफोन हमारे पास Vivo Y20G। सभी स्मार्टफोन की unboxing प्लस Comparison करेंगे, एक साथ नजर डालेंगे basic features, look, design, camera पर। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। तीनों स्मार्टफोन व्हाइट कलर के बॉक्स में पैक होकर आते हैं और मोबाइल का डिजाइन आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा बॉक्स में। बैक साइड में आपको हेडलाइन फीचर्स दिए गए हैं, जिन्हें मैं वीडियो में आपको आगे बताता रहूंगा। तो जल्दी से सभी स्मार्टफोन के बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। सभी स्मार्टफोन के बॉक्स हमने ओपन कर लिए हैं। सबसे ऊपर आपको एक एक मिनी बॉक्स देखने को मिलेंगे, जिनके अंदर आपको SIM ejector pin, quick start guide, user manual और वारंटी कार्ड, और साथ में मिल जाते हैं फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन के कवर फोन की सेफ्टी के लिए। कवर आपको बिल्कुल सेम, यानी कि आप इसका कवर इस पर, इसका कवर इस पर, किसी भी फोन में लगा लो, सब कवर एक जैसे आपको मिलते हैं। इसके बाद आपको बॉक्स में रखे हुए मिलते हैं स्मार्टफोन, जिन्हें फिलहाल के लिए हम साइड में रखेंगे, और अंदर आपको बॉक्स में रखे हुए मिलते हैं चार्जर अडेप्टर और यूएसबी केबल। सबसे पहले Vivo Y12s का चार्जर अडेप्टर देखें तो नॉर्मल चार्जर है, पहले जैसा ही है, और ये 10 वोल्ट का है, 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग आपको इस चार्जर से मिलती है, और इसमें आपको व्हाइट कलर की नॉर्मल माइक्रो यूएसबी केबल दी गई है। और Vivo Y20A और Y20G में आपको बिल्कुल सेम साइज के चार्जर अडेप्टर दिए गए हैं, और ये है 18 वोल्ट के फास्ट चार्जर, 5 वोल्ट 2 एम्पियर और 9 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग आपको दोनों चार्जर से मिलती है। और इनमें भी आपको व्हाइट कलर की नॉर्मल माइक्रो यूएसबी केबल दी गई है, यानी कि टाइप सी यूएसबी केबल आपको कोई भी vivo का स्मार्टफोन यहाँ पर नहीं दे रहा है। और ये है तीनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट लुक बिल्कुल सेम आपको देखने को मिलेगा। तीनों में आपको ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है, स्क्रैच गार्ड पहले से लगा हुआ मिल जाता है, और इन हैंड फील आपको सभी स्मार्टफोन एक जैसे फील होंगे, बिल्कुल सेम वेट, बिल्कुल सेम थिकनेस और सेम हाइट। यहाँ पर हाइट चेक करके आपको दिखा देते हैं, तो ये देखिए सेम थिकनेस सेम हाइट यहाँ पर दी गई है। सभी स्मार्टफोन में आपको 164.4 मिलीमीटर की हाइट मिलती है, और जो विड्थ है सभी स्मार्टफोन की 76.3 मिलीमीटर, थिकनेस 8.4 मिलीमीटर की। वेट की बात करें तो 191 ग्राम का हमारा Y12s है, और बाकी Y20A और Y20G बिल्कुल सेम 192 ग्राम के हैं। और ये है तीनों स्मार्टफोन के बैक पैनल। बैक पैनल आपको बिल्कुल प्लेन देखने को मिलते हैं, और ऐसा लग रहा है सभी स्मार्टफोन में आपको ग्लास फिनिश दी गई है, हालांकि प्लास्टिक बॉडी है, लेकिन लाइट रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं। तीनों स्मार्टफोन में आपको काफी अच्छा लाइट रिफ्लेक्शन देखने को मिल जाता है, और नीचे जो vivo की ब्रांडिंग है वो तीनों में काफी अच्छी लग रही है। फिंगरप्रिंट सेंसर आपको कहीं नजर नहीं आ रहा होगा, क्योंकि तीनों स्मार्टफोन में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, यानी कि जहां पावर ऑन की है वहीं पर फिंगरप्रिंट सेंसर आपको दिया गया है। तीनों स्मार्टफोन की पावर को हमने ऑन कर दिया है और ब्राइटनेस को 100% कर दिया है। तो सभी स्मार्टफोन में आपको काफी ब्राइट डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। साथ में कलर्स आप देख सकते हैं, सभी स्मार्टफोन में एक जैसे वॉलपेपर आपको देखने को मिलेंगे और आइकन भी बिल्कुल सेम दिए गए हैं। और सभी स्मार्टफोन का यूजर इंटरफेस स्क्रॉल अप करने पर आपको सारी की सारी एप्स देखने को मिल जाते हैं। तीनों स्मार्टफोन में आपको सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। बाकी कई फालतू के प्री इंस्टॉल ऐप भी यहाँ पर मौजूद हैं, हालांकि आप इन्हें इंस्टॉल कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं तीनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले की। तो सभी स्मार्टफोन में आपको 6.51 इंच की H D plus I P S L C D दी गई है, जिसका aspect ratio twenty two nine, screen resolution seven twenty into sixteen hundred pixel और पिक्सल डेंसिटी 270 पीपीआई की दी गई है। तीनों मोबाइल में राइट साइड में पावर ऑन की plus volume rockers, left side में सिम ट्रे जहां आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड तीनों एक साथ लगा सकते हैं, और बॉटम में 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर्स दिए गए हैं। सभी स्मार्टफोन का जो सेटिंग का इंटरफेस है वो भी आपको बिल्कुल सेम देखने को मिलेगा, कोई अंतर यहाँ पर नहीं दिया गया है। अबाउट फोन सेक्शन सभी का हम ओपन कर लेते हैं। सभी स्मार्टफोन में आपको फन टच ओएस 11 मिलता है और एंड्रॉइड वर्जन भी 11 दिया गया है। अब बात करते हैं प्रोसेसर की, तो Y12s और Vivo Y20A में आपको मिलता है 1.95 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और चिपसेट क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 439 का दिया गया है। थ्री जीबी रैम मिलती है, थर्टी टू जीबी का इंटरनल स्टोरेज Y12s में और सिक्सटी फोर जीबी का इंटरनल स्टोरेज आपको Y20A 2021 में दिया गया है। बाकी दोनों में एक्सपेंडेबल मेमोरी टू फिफ्टी सिक्स जीबी तक आप बढ़ा सकते हैं। वहीं बात करें Y20G की, तो इसमें आपको थोड़ा सा अलग प्रोसेसर दिया गया है। इसमें आपको मिलता है टू गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और चिपसेट आपको मिलता है मीडियाटेक हीलियो जी एटी का, यानी कि प्रोसेसर के मामले में काफी आगे दोनों स्मार्टफोन से Y20G निकल जाता है। ये एक गेमिंग प्रोसेसर। बाकी सभी में आपको 12 एनएम का फैब्रिकेशन दिया गया है। ग्राफिक आपको पावर वीआर जी एट थ्री टू जीरो के मिलते हैं Y12s और Vivo Y20A में, और Y20G में आपको माली जी फिफ्टी टू के ग्राफिक दिए गए हैं। तीनों स्मार्टफोन के कैमरा सेटअप आपको एक जैसे देखने को मिलेंगे। Y12s में आपको डुअल कैमरा मिलते हैं, जिसमें 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर कैमरा, तीसरा 100 पीस दिया गया है। इसके बाद एलईडी फ्लैश लाइट आपको मिलती है। और Vivo Y20A में आपको 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 2 मेगापिक्सल माइक्रो और 2 megapixel depth sensor camera with LED flash light दिया गया है। और Y20G में भी आपको 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 2 मेगापिक्सल माइक्रो और 2 megapixel depth sensor camera with LED flash light दिया गया है। तीनों स्मार्टफोन में आपको सेल्फी कैमरा 8 मेगापिक्सल का मिलता है। और अब बात करते हैं तीनों स्मार्टफोन के प्राइस की, तो यहां पर मैं साफ-साफ आपको बता देता हूं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा।
ऑनलाइन परचेज करोगे तो काफ़ी ज़्यादा आपको इनके पैसे देने पड़ेंगे, काफ़ी ज़्यादा महंगे आप सर्च कर सकते हैं। आप ऑनलाइन फ्लिपकार्ट पर देख लो कितने महंगे आपको ये मोबाइल मिलते हैं। इसलिए जब भी परचेज करना है तो ऑफलाइन ट्राई करो। Vivo Y12s लगभग दस हज़ार रुपये के आसपास आपको मिल जाएगा, ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास Y20A और बारह से साढ़े बारह हज़ार रुपये की कीमत में आपको Y20G मिल जाएगा। ऑनलाइन हज़ार हज़ार ऊपर आपको मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, तीनों स्मार्टफोन लुक वाइज डिजाइन काफी कमाल का है। तीनों स्मार्टफोन का बैक पैनल बिल्कुल प्लेन है, ग्लास फिनिश आपको लगती है और लाइट रिफ्लेक्शन भी काफी कमाल का तीनों स्मार्टफोन में मिल जाता है। कैमरा भी आपको काफी अच्छे दिए गए हैं। 5000 थाउजेंड की बैटरी आपको सभी स्मार्टफोन में मिलती है। लेकिन जहां बात आती है फीचर्स और प्राइस की, तो प्राइस के मामले में भी काफी हाई है और फीचर काफी लो आपको तीनों स्मार्टफोन में दिए गए हैं। तीनों स्मार्टफोन में आपको फुल एच डी प्लस डिस्प्ले नहीं मिलती है, टाइप सी चार्जर का सपोर्ट नहीं दिया गया है, ये यहाँ पर कमियां हैं। और जो Y12s और Y20A में प्रोसेसर दिया गया है वो काफी आउटडेटेड आपको दिया गया है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 439 का। अभी आपको थोड़े से अच्छे प्रोसेसर की जरूरत पड़ती है, लेकिन वो यहाँ पर नहीं दिए हैं। Y20G में ये बढ़िया काम किया है vivo ने कि आपको मीडियाटेक हीलियो G80 का चिपसेट दे दिया है, अच्छा प्रोसेसर है। बाकी आपकी पसंद मैटर करती है, आपको vivo के फोन पसंद है तो आप परचेज कर सकते हैं। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके जरूर काम आएगी। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली unboxing के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।